Hello friend, welcome back to my new vlog. और बताइए कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे, हम सब भी ठीक हैं। तो फ्रेंड्स, व्लॉग स्टार्ट हो रहा है शाम के करीब सवा चार या साढ़े चार के आसपास का टाइम हो रहा है। और ये कपड़े मैंने धुलकर डाले हुए थे, पिछले व्लॉग में आपने देखे थे, तो बस वही सब सूख गए थे, तो वही मैं जो है आ गई थी उठाने के लिए। तो चेयर ले आई थी, जैसे कि आपको बताया ही था कि चींटियाँ हो जाती हैं, तो इस वजह से सारे कपड़े जो है मैं हिला हिला कर देख रही थी। वैसे इधर के तार पर तो नहीं होती हैं, बट फिर भी मैं हिला ले रही थी क्योंकि थोड़ी बहुत डले रहते हैं तो धूल वगैरह भी हो जाती है बाहर। तो इधर के चींटियाँ वगैरह तो नहीं थी, तो बस मैंने वैसे ही हिला लिए थे। और ये वाला जो तार है ना, इस पे चींटियाँ हो जाती हैं, तो वही मैं अच्छे से देख रही थी। तो हर कपड़े पर जो है दो तीन दो तीन जो है चींटी हो रखी थी। वही आंटी पूछ रही थी क्या हुआ, तो मैंने उन्हें बताया कि ऐसे ऐसे हो जाती हैं, और उसके बाद फिर जो है और बातें होती रहीं। तो वही सब जो है मैं अपना काम भी करती रही, साथ के साथ आंटी से बातें होती रहीं। फिर आंटी को भी जो है जाना था थोड़ा बहुत सामान लेने के लिए, तो वो भी जा रही थी, और मैं भी जो है अपना जो कपड़े थे सारे उठाकर जो है ले आई थी अंदर। और फिर इनको जो है मुझे फ़ोल्ड भी करना है। और आंटी चली गई थी अपना इधर ही जो पास में ही छोटा सा मार्केट है, जहाँ से छोटा मोटा सामान हम लोग लाते हैं, वहाँ पर उन्हें सामान लेना था। और मैं आ गई अंदर, यहाँ पर कपड़े फ़ोल्ड कर रही थी। तो बाबू और अभी ऐसे ही बाहर टहल रहे थे, ट्यूशन नहीं गई थी बाबू, तो दोनों बच्चे जो है बाहर ही टहल रहे थे। तो अभी तो आ गया था, तो वही मैं अभी से पूछ रही थी कि दीदी कहाँ रह गई, तो वो बता रहा था कि दीदी उधर रह गई हैं उधर। थोड़ी देर में जो है बाबू भी आ गई थी। वो स्टार फ्रूट का जो पेड़ है तो उस पर काफ़ी सारे स्टार फ्रूट लगे हैं, तो वही वो तोड़ने के लिए रह गई थी, तो वही लेकर आई थी। तो वही मैं उसको डांट रही थी कि अभी को भेज देती हो अकेले और तुम जो है नहीं आई उसके साथ, क्योंकि थोड़ा सा ना यहाँ पे डर रहता है इस वजह से। वैसा तो कुछ डर नहीं रहता, बस वही कीड़े मकोड़े, तो थोड़ा सा ये रहता है कि हाँ अभी छोटा है तो उसके साथ कोई ना कोई तो रही। तो वही बाबू लेकर आई थी, उसने धुलकर एक मुझे दे दिया था, तो खट्टा मीठा सा <laughs> मैं जो है वही खा रही थी। उसके बाद सारे जो भी कपड़े थे वो मैंने फ़ोल्ड करके लगा दिए अलमारी में, और बस फिर मैं करने लगी अपना डिनर की तैयारी। और जैसे कि आप सभी को बताया ही था कि हस्बैंड जो है लखनऊ गए हुए थे, तो आज जो है वो आने वाले हैं, तो वो जो है सुबह तक ही आएंगे। बट सुबह भी मैंने जो है पुलाव बनाया था, तो मैंने सोचा लौकी रखी है छोटी सी, चलिए यही बना लेते हैं। तो लौकी चना दाल की सब्ज़ी बनाऊंगी। तो वही बच्चे यहाँ बाहर खेल रहे थे, तो उन्हीं के साथ मैं बैठ गई थी, अपना जो है सब्ज़ी काट रही थी और बच्चों को भी देखती जा रही थी। बच्चे जो है बैडमिंटन लेके और बस खेल रहे थे। तो दोनों में से किसी को भी नहीं आता है, अभी तो खेल ही क्या पाएगा, बाबू को भी इतना आता नहीं है, तो बस वो बैट लेकर अपना जो है प्रैक्टिस ही करती रहती है। धीरे धीरे उसका जो हाथ है वो सदने लगेगा, तो फिर जो है आ जाएगा। तो बस देखिए दोनों बच्चे अपने लगा हुए हैं। बाबू जो है बैडमिंटन अपने लगी हुई है और अभी सिर्फ कॉक लेकर उसी को उछाल रहा है और आवाज़ दे देकर मुझे दिखाता है, मम्मा देखो मैंने कितनी ऊंची उछाली, मम्मा देखो मैंने कितनी ऊंची उछाली। तो वही जो है खेल रहे थे, तो मैं उन्हें देख रही थी, साथ ही साथ अपना जो काम है वो कर रही थी। उसके बाद मैं आ गई अंदर और जो लौकी मैंने काट के रखी हुई थी वो मैं रख रही हूँ बॉयल होने के लिए। तो आज जो है मैं अलग से ऊपर से तड़का लगाने वाली हूँ। तो इस तरह से लौकी की सब्ज़ी बनाओ ना तो बहुत टेस्टी लगती है। तो आज मेरा मन था कि मैं जो तड़का है वो ऊपर से ही लगाऊँ। तो मैंने कुकर में लौकी ले ली और साथ में जो चने की दाल थी वो ले ली है और उसमें डाल दिया है नमक, थोड़ा सा पानी डाला है और बस इसके अलावा कुछ भी मसाला वगैरह ऐड नहीं की है, सब कुछ मैं ऊपर से ही डालने वाली हूँ। और बस इसको बंद करके कुकर को और मैंने रख दिया है। तो इसमें हम जो है दो से तीन सीटी लगा लेंगे, इतने में हमारी जो लौकी है वो बॉयल हो जाएगी। साथ ही साथ बच्चों को हल्की फुल्की सी भूख लगी थी तो मैंने कहा चलिए बच्चों के लिए मैं ये जो फ्राइज़ रखे हुए हैं फ्रेंच फ्राइज़ मैं ये बना देती हूँ। वैसे भी कई दिनों के रखे हुए हैं, वैसे तो ख़राब नहीं होते हैं, फ्रीज़र में ही रहते हैं, बट फिर भी मैंने कहा चलिए फटाफट से बन भी जाएंगे। वैसे भी तड़के के लिए मुझे जो कढ़ाई है वो यूज़ करनी ही है, तो मैं कढ़ाई में ही जो है इन्हें निकाल लेती हूँ, तो बच्चे जो है खा लेंगे। तो बस यहाँ पर जो फ्रेंच फ्राइज़ थे वो मैंने निकाल लिए थे और बस यहाँ पर मैं उन्हें कर रही हूँ फ्राई। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे से जो है मैंने फ्राई कर लिए हैं और काफ़ी अच्छे भी लगते हैं। और इस तरह की चीज़ें जो है थोड़ी बहुत जो है होनी भी चाहिए घर में, बच्चे कब किस चीज़ की डिमांड कर दें तो उस टाइम के लिए ठीक रहती है। तो बस यहाँ पर जो फ्रेंच फ्राइज़ थे वो मैंने पहली बार जो डाले थे वो अच्छे से फ्राई हो गए थे। उसके बाद मैंने और डाल दिए थे, वो भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिए। ऊपर से मैंने ये मसाला डाला है बुकनू वाला, बुकनू बोलते हैं हमारे यहाँ इसको, तो वो मसाला डाला है, काफ़ी अच्छा सा खट्टा सा स्पाइसी सा होता है। और साथ ही मैं ले लूँगी थोड़ा सा जो टमाटो केचप होता है वो। तो बस यहाँ पर वही निकाल रही थी। और उधर हमारी जो लौकी है उसमें भी तीन सीटी आ गई थी, तो मैंने जो गैस था वो भी बंद कर दिया है। तो बस ये बच्चों को मैं दे दूँगी और बच्चे जो है खा लेंगे। फिर उसके बाद बच्चों को मैं पढ़ने के लिए बैठाऊँगी, क्योंकि वैसे तो एक बार को हस्बैंड होते हैं तो वो भी देख लेते हैं, बट नहीं है तो मुझे ही देखना होगा। वैसे तो ज़्यादातर जो है मेरा ही काम होता है बच्चों का जो भी होमवर्क वगैरह कराना होता है, क्योंकि हस्बैंड होते भी हैं ना तो भी वो इतना लेट आते हैं ऑफिस से कि फिर जो है सीधा खाने पीने का टाइम हो जाता है और उसके बाद तो फिर बच्चों को सीधा नींद आती है, क्योंकि ऑफिस उनका बेशक टाइम पाँच बजे का होता है ऑफिस का, बट ऑफिस जो है लेट तक ही चलता रहता है। तो बस यहाँ पर जो है बच्चों ने वो खाई, मैंने भी एक दो पीस थे वो खा लिए थे। और उसके बाद यहाँ पर मैंने तड़का रेडी किया और यहाँ पर जो लौकी हमने रखी हुई थी बॉईल करके वो मैंने डाल दी है अच्छे से तड़का रेडी होने के बाद। और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि जो मसाले वगैरह हैं अच्छे से लौकी के अंदर मिक्स हो जाएं। इतने में जो है बच्चे अपना बैठ गए थे पढ़ने के लिए, तो बाबू तो अपना होमवर्क कर रही थी, बट अभी को यह है कि उसको जब तक बताओ ना तब तक वो नहीं करता है।
तो बस यहाँ बाबू को कुछ प्रॉब्लम हो रही थी तो पहले मैंने जो है उसको देखा, उसकी जो भी प्रॉब्लम थी वो मैंने उसको बताई। उसके बाद मैं अभी को लेकर बैठ गई उसका होमवर्क करवाने के लिए और उसका मैंने नोटबुक खोला ना तो पूरी नोटबुक पर उसने पेंसिल जो है फिरा रखी थी तो वो पूरा मैंने इरेज़ किया। उसके बाद उसका जो होमवर्क था वो मैं करा रही थी तो बोल रहा था, मम्मा लेट के कर लूँ, लेट के? मैंने कहा, नहीं, लेट के नहीं, बैठ के। तो बड़ी मुश्किल से उसको मैंने बिठाया, तब बैठ कर जो है अपना जो होमवर्क है वो कर रहा था। तो मैं उसको बताती जा रही थी कि इस इस तरीके से करना है और वो जो है करता जा रहा था। इतने में यहाँ पर देखिए हमारी जो सब्ज़ी थी वो भी तैयार हो गई थी तो मैंने उसमें डाल दिया था ऊपर से फ्रेश कटा हुआ धनिया और बस यहाँ पर सब्ज़ी भी रेडी हो गई है। और अब फटाफट से जो है मैं बनाऊँगी रोटियाँ कि हस्बैंड का तो जैसे कि बताया वो सुबह ही आ पाएँगे तो फिर जो है जल्दी ही खाना वगैरह बनाकर जो है सो जाएँगे क्योंकि मेरी भी जो है नींद पूरी नहीं हो पाती है, फिर सुबह जो है जगना भी होता है। और हस्बैंड आएँगे आज तो तो सुबह जो है वैसे भी वो आएँगे तो जल्दी ही जो है जगाएँगे। तो बस यहाँ पर जो सब्ज़ी थी वो तैयार हो गई। उसके बाद मैंने बनाई फटाफट से रोटियाँ अपनी और बाबू के लिए और लास्ट में मैंने एक जो पराठा था वो बना दिया था अभी के लिए। क्योंकि आलू आलू होता है तो तो थोड़ा बहुत खा भी लेता है, बट लौकी थी तो मुश्किल ही वो खाएगा। तो इस वजह से मैंने पराठा बना दिया था कि आराम से अपना जो पराठा है वो तो खा लेगा, जिससे कि उसका भी जो पेट है वो भर जाएगा। तो बस यहाँ पर रोटियाँ भी बन गई थी और अभी के लिए पराठा बना दिया था। फिर मैंने लगाया रोटियों पर घी और उसके बाद हम लोग बैठ गए हैं यहाँ पर खाना खाने के लिए। तो ज़मीन पर ही बैठ के खा रहे हैं और ज़्यादातर जो है जो शाम का खाना होता है ना वो हम लोग ज़मीन पर ही बैठ कर खाते हैं। कमेंट आते हैं कुछ कि दीदी आप इस तरह से खाना मत खाया कीजिए, बेड पे या ज़मीन पे खाया कीजिए। तो मोस्टली जो है शाम को हम लोग खाते हैं ना तो सब लोग नीचे ही खाते हैं। और जो बरसात का टाइम होता है ना उस टाइम पे बेड पर खाते हैं क्योंकि उस टाइम थोड़ा सा नीचे थोड़ा डर रहता है ज़्यादा कीड़े मकोड़ों का। हाँ रही ये बात कि बेड पर बैठकर खाना नहीं चाहिए तो ऐसा हमारे यहाँ कुछ नहीं होता है। बहुत से कमेंट आते हैं, दीदी बेड पर बैठकर नहीं खाना चाहिए। तो ऐसा हमारे यहाँ कुछ नहीं मानते हैं तो वो चीज़ मैं नहीं फॉलो करती हूँ। कभी मेरा मन होता है तो मैं बेड पर भी खा लेती हूँ, नीचे भी खा लेती हूँ, कहीं भी जो है खा लेती हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि बेड पर खाना ही नहीं है बिल्कुल। बस खाना वगैरह खाने के बाद मैं आ गई थी किचन में और अच्छे से किचन को मैंने और किचन काउंटर को क्लीन किया पूरा, पहले सूखे कपड़े से पूरा जो था और फिर मैंने गीले कपड़े से अच्छे से पूरा किचन को क्लीन कर दिया है और जो भी सारी चीज़ें हैं, बर्तन वगैरह हैं, वो सारे मैंने सिंक में डाल दिए हैं और जो रैक थी वो मैं पहले ही अच्छे से क्लीन कर चुकी हूँ। थोड़ी सब्ज़ी बच गई है, सब्ज़ी थोड़ी सी ज़्यादा थी तो वो मैंने उठा कर रख दी है और बस उसके बाद जो है मैंने लगाया पूरी किचन में झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद मैं आ गई रूम में तो यहाँ पर बच्चे अपना लेट गए हैं। टीवी चल रहा है, अभी दूध दूध पी रहा है और मैं अपना लगा रही हूँ सिर में मेडिसिन।
जो बर्तन है वो मैंने नहीं धुले हैं। और बर्तन मैंने क्यों नहीं धुले हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। असल में जब मैं बच्चों के लिए फ़्रेंच फ्राइज़ बना रही थी ना तो जब मैं उसमें डाल रही थी तो पूरा जो तेल है ना वो मेरे हाथ पर आ गया था। तो उस टाइम जब मैंने डाला ना तब तो मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चला। आपने देखा ही होगा वीडियो में ऐसा कुछ मैंने जो है रिएक्शन नहीं दिया कि हाँ मेरा हाथ जल गया या कुछ हुआ, क्योंकि उस टाइम मुझे पता ही नहीं चला। ये तो आ, मतलब पता चला कि हाँ मेरे हाथ पर तेल गिरा है, बट वो ना लगा नहीं मुझे, क्योंकि इस टाइम क्या होता है ना बॉडी सर्दियाँ हैं तो बॉडी भी ठंडी हो जाती है, तो इतना जल्दी थोड़ा बहुत जो है जल जाते हैं ना तो वो पता भी नहीं चलता है। सर्दियों में तो कोई गर्म बर्तन होता है ना वो भी हम लोग, हम हाउस वाइफ होती हैं, हाथ से ही उठा के रख देती हैं। गर्मियों में कपड़ा यूज़ करना पड़ता है क्योंकि विंटर में बॉडी ठंडी होती है तो इतनी जल्दी पता नहीं चलता है। तो वही है, उस टाइम तो मुझे पता नहीं चला, इसी वजह से वीडियो में आपने देखा होगा मैंने कोई रिएक्शन नहीं दिया। और यहाँ अभी को जो है खांसी हो रही है तो उसी की आवाज़ आ रही होगी वीडियो में, वो यहीं मेरे पास ही है। तो इस वजह से उस टाइम मैंने कोई रिएक्शन नहीं दिया। बट उसके बाद जैसे जैसे टाइम हुआ ना, मेरी जो हाथ में जलन हुई ना इतनी हुई, मैं आपको क्या बताऊँ, इतना ज़्यादा जो मेरा हाथ था ना वो जल रहा था। तो देखिए यहाँ पर सारे काम मैंने निपटा लिए थे, अपना स्किन केयर वगैरह किया। और यहाँ पर अब मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए ये वाली मेरी जो फिंगर है ना, पूरी फिंगर पर जो है ऑयल पड़ गया है। ये देखिए पूरी रेड हो रही है, कैमरे में इतना दिख भी नहीं रही है फ़िल्टर की वजह से, बट बहुत ज़्यादा रेड हो रही थी। और जॉइंट जहाँ है ना वहाँ पर तो पूरा वाइट वाइट ऐसा छाला जैसा हो जाता है ना, ऐसा लग रहा था जैसे छाला पड़ेगा यहाँ पे, तो बहुत ज़्यादा इसमें जलन हो रही थी और स्किन सॉफ्ट हो रही थी। तो इस वजह से फिर बर्तन मैंने छोड़ दिए कि कहीं स्किन ना निकल जाए, अगर स्किन निकल गई तो फिर और ज़्यादा दर्द होगा, सारी रात में सो भी नहीं पाती। तो इस वजह से जो है मैंने बर्तन छोड़ दिए, वो मैं सुबह धो लूँगी। बाकी का सारा मेरा काम हो गया है, बच्चों को दूध वगैरह देकर लिटा दिया है और बस अब मैं भी जाऊँगी सोने के लिए। तो बस यही था, इसी वजह से बर्तन मैंने छोड़ दिए थे। <laughs> तो चलिए मैं अब चलती हूँ, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।